हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमेश अरोड़ा और आज मैं आपको NX में ये मॉडल बनाना बताता हूँ और ये भी इंटरमीडिएट लेवल का पार्ट है और इसको आप डायरेक्टली कम्प्लीटली सरफेस की मदद से भी बना सकते हैं या हम थोड़ा SOLID और थोड़ा सरफेस दोनों के कंबाइन, दोनों के कॉम्बिनेशन से भी इसको बना सकते हैं। तो चलिए इसे करते हैं शुरू। और शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चलिए, तो इसमें ये वाला जो है हमारा, ये हमारा फ्रंट व्यू है। यहाँ से आप देखिए फ्रंट दिख रहा है और ये हमारा टॉप है और एक सेक्शन है ए ए, यहाँ से जाके ये कटा हुआ है। ये सेक्शन ए ए इस व्यू के लिए दिया हुआ है और ये तो आपको साइड व्यू दिख ही रहा है, इधर से क्या है वो शेप ये है। तो सबसे पहले मैं इस बीच वाले को बनाने वाला हूँ और इसके बाद बाकी सब चीज़ें जो हैं वो हम बनाएंगे। NX CAD CAM की ऑनलाइन क्लासेस भी अवेलेबल हैं, अगर आप ऑनलाइन क्लास करना चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको मिल जाएगा, चैनल पे आप देख सकते हैं। और अगर आपको रिकॉर्डिंग लेक्चर चाहिए तो रिकॉर्डिंग लेक्चर भी अवेलेबल है। तो यहाँ से फ्रंट वाला प्लेन मैंने ये ले लिया और यहाँ से शुरू करते हैं एक सर्कल की मदद से। और सर्कल यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया और सर्कल ये जो दिया हुआ है ये 45 का रेडियस, 90 का डाया, राइट। और दूसरा वाला एक हम यहाँ पे ले लेते हैं 90 का। इसके बाद आप इसको और इसको मिला दीजिए, ये हमने मिला दिया। इससे क्या बेनिफिट होगा, मैं इसके बीच के जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस मैं डिफाइन कर सकता हूँ। ये दिया हुआ है 60, ये ठीक हो गया। इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे कुछ एंगल भी है, ये एंगल इधर का दे रखा है तो आप यहाँ से ले लीजिए एंगुलर, ये लाइन और ये और ये एंगल दिया हुआ है 105 का, तो एंगल प्रॉपरली आ गया है। अब लाइन की मदद से मैं इसको, उप्स अंडू, लाइन की मदद से आप इसे और इसे मिलाइए। लाइन की हेल्प से इन्हें टेंजेंट को मिला देते हैं और ये डायमेंशन थोड़ी सी एक्स्ट्रा है, कोई बात नहीं, इसे हटा दीजिए। ये सब आ गया और इसको हम कर देते हैं कंस्ट्रक्शन लाइन में। तो सबसे पहला स्केच मेरा यही है, इसे कर देते हैं फिनिश। अब इसके बाद अगर हम देखें तो हमें क्या चाहिए, एक सेक्शन चाहिए। ये वाला जो सेक्शन है ये हमें चाहिए, ये शेप हम बनाते हैं और इसके लिए मुझे एक प्लेन की मदद चाहिए होगी। तो क्या करते हैं, एक नया डाटा प्लेन ले लेते हैं और इस पर एक डाटा प्लेन ले लिया और इधर की तरफ मैं चाहता हूँ कि ऐसा सीधा आ जाए, इसे ओरिएंट करिए और जूम करेंगे और जूम करके यहाँ पे सेंटर पॉइंट कुछ यहाँ पे मैंने रखा और 22 का रेडियस है, 44 का डाया। ओके, फिर आपको लाइन लेनी है यहाँ से और नीचे की तरफ थोड़ा सा लेते हैं, फिर इधर आ जाइए और फिर ये इससे मैच हो जाएगा। इसे हम कर देते हैं वर्टिकल और ट्रिम की मदद से इसे कट कर दीजिए ये, और ये लाइन कॉन्सिडेंस हो जाएगी। और ये रेडियस हमने ले लिया है और यहाँ से आखिरी तक ये है ये 32, तो यहाँ से लेते हैं। और कर्व कौन सा है हमारा, ये रहा कर्व, यहाँ से ये जो एंड पॉइंट है ये वाला गैप है हमारे पास 32, राइट। और ये जो पॉइंट है और ये पॉइंट है, इसे मिला देते हैं और फिनिश। अब यहाँ पे है हमारे पास स्वेप्ट। स्वेप्ट की मदद से मैंने यहाँ से लिया कनेक्टेड कर्व और गाइड है मेरा ये वाला शीट में, अप्लाई और ओके। एक बार आप देख लीजिए ये SOLID है, राइट। कोई बात नहीं, मैंने सरफेस लिया फिर भी SOLID ही आ रहा है, तो कोई बात नहीं है, हम इसकी मदद से भी काम कर सकते हैं। चलिए तो स्केच लेते हैं और अब इस वाले प्लेन पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद ये एक लाइन है, इस लाइन को मैंने ड्रॉ किया और ये लाइन इस सेंटर से, ये जो सेंटर है ये gap is given as 66, okay. और ये लाइन आप कितनी भी ले लीजिए, इससे कुछ ऐसा फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन डिफाइन करने के लिए मैंने इसको मिडिल पे ले लिया और 160 डाल देते हैं, राइट। ये एक लाइन मेरे पास हो गई। फिर एक लाइन आप देखिए इधर भी आ रही है, तो इस लाइन के लिए मैंने ये लाइन ड्रॉ कर दी नीचे। इसकी पोजीशन 10, तो 10 दिया हुआ है। ये जो कर्व है और ये लाइन है, ये वाला गैप 10 दिया हुआ है। बाकी आप चाहें तो इसको दोनों को मिला देते हैं और इस डायमेंशन को डिलीट कर दीजिए, राइट, मैच हो गया। इसको भी चाहें तो कुछ डिफाइन कर दीजिए, क्लोज। इसके बाद चलिए इतना यूज़ करते हैं, बाकी को हम फिर दूसरी बार में बनाएंगे। वैसे चाहें तो आप एक साथ भी बना सकते हैं, पर मैं अभी एक एक करके बना लेता हूँ। और कनेक्टेड कर्व की जगह आप सिंगल कर्व लें, सेलेक्ट करिए और ये आ गया हमारा ओपन स्मार्ट प्रोफाइल वॉल्यूम और अप्लाई। ठीक है, सिलेक्ट करिए। मेरी कोशिश हमेशा यही होती है कि मैं आपके लिए हर बारी कुछ अलग तरीके से ज्योमेट्री को, मॉडल को बनाऊं ताकि आपको नई चीज़ सीखने को मिले। राइट, ये आ गया और ऊपर का भी कट हो गया। ये गोल ऑलरेडी आ ही रहा है। अब ये नीचे की जो शेप है ये वाली हम बनाने वाले हैं, तो ये मैं साथ में भी बना सकता था, है ना। तो फ़िलहाल कोई बात नहीं, मैं दोबारा से बना लेता हूँ। और यहाँ से मैंने एक ये लाइन, पर लाइन से पहले आप एक काम करिए, आप आर्क ले लीजिए। एक आर्क ये हो गई, फिर एक आर्क ये हो गई, और यहाँ से ये लाइन। अब इसकी डायमेंशन कर देते हैं 65 का रेडियस और ये वाला 50 का रेडियस, और यहाँ से डायमेंशन है, ये जो डायमेंशन है और ये सेंटर है, ये गैप दिया हुआ है 42 का। ओके, अब इसके बाद ये जो आना है ये कहाँ पे आना है, इसका प्लेसमेंट हमें अभी देखना पड़ेगा। ये जो सेंटर है 65 का, ये जो इसका सेंटर पॉइंट है ये और ये वाला दोनों को मिला दीजिए, इसका प्लेसमेंट हो गया। इसके बाद ये थोड़ा बाहर जा रहा है, कोई बात नहीं, आप इसे या तो बाहर जाने दीजिए, नहीं तो हम इसको मैच कर सकते हैं, मिला सकते हैं इसको और इसको। राइट, कटेगा नीचे तक ही, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ये और ये लाइन नहीं आ रही, कोई बात नहीं, ड्रैग करके लेके आइए, यहाँ तक छोड़ दिया। और ये जो लाइन है और ये आर्क है, टेंजेंट होना चाहिए, तो स्केच फुल्ली डिफाइन हो गया है। अब इसे फिनिश करेंगे। फिनिश करने के बाद फिर से एक्सट्रूड लेता हूँ मैं और इसे अब की बार टेंजेंट कर देते हैं, तो टेंजेंट में ये पूरा कर्व सिलेक्ट हो जाएगा। और open profile smart volume, okay, match करते जाइए, जितना भी आप बना रहे हैं वो प्रॉपरली आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ तक आ गया। ये वाला एक आर्क अभी स्टिल मेरे को और बनाना है, ये नहीं आया। फिर यहाँ से जाते हैं, सेलेक्ट करिए एक आर्क, और ये पता नहीं कहाँ से शुरू हो रहा है, तो मैंने एक सर्कल ले लिया और सर्कल ये बना दिया। अब पहले इसका प्लेसमेंट कर देते हैं। ये प्लेसमेंट कहाँ पे आ रहा है, ये जो सेंटर है और ये सेंटर है वर्टिकली अलाइन, इसकी डायमेंशन 180 का डाया, राइट। और ये जो सर्कल है वो इस लाइन के साथ टेंजेंट होना चाहिए, तो टेंजेंट इन दोनों को ओके, प्लेसमेंट प्रॉपरली आ चुका है। अब बस यहाँ से मैं कुछ रेफरेंस लाइन ले लेता हूँ और ट्रिम, ओके, इसकी तो कोई एज सच ये सेंटर पे नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, आप कहीं तक भी ले लीजिए, इससे कुछ फ़र्क पड़ने वाला है नहीं। और इसको मैंने रेफरेंस में कर दिया, इसको भी रेफरेंस में कर दिया। एक्सट्रूड करेंगे, ये है कर्व और symmetric, open profile smart volume और ओके, राइट। और इसे कर देते हैं एक बार सेव। अब हम ये वाली जो शेप है, ये वाली शेप बनाने वाले हैं। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक नया प्लेन ले लेते हैं, प्लेन ले लेते हैं और प्लेन है ये वाला और पोजीशन है इसकी इधर, हम्म, नहीं आ पाया, कोई बात नहीं, दोबारा से लेते हैं। ये वाला जो प्लेन है ये यहाँ पे आना चाहिए, आ गया, ओके। तो वर्किंग प्लेन मेरा ये वाला हो गया। अब इस पे जाके मैं स्केच करूँगा। देखिए मुझे पता है कि क्या गड़बड़ आने वाली है, लेकिन मैं डायरेक्टली उसको नहीं यूज़ कर रहा ताकि आपको ही पता चले कि जब आप बनाएंगे और अपने आप से बनाएंगे तो क्या प्रॉब्लम आती है और उसको कैसे ठीक किया जाए। अगर मैं डायरेक्टली करके दिखा दूंगा तो आपको पता नहीं, आपको ये आइडिया नहीं लगेगा कि हमने ऐसा क्यों किया, ठीक है ना। तो इस वजह से मैं उसको नहीं छेड़ रहा हूँ, अभी आगे रिक्वायरमेंट लगेगी तो हम मॉडिफाई करेंगे। तो मैंने क्या किया, एक ये बना लिया और यहाँ से जाते हैं और यहाँ से मैंने लिया इंटरसेक्शन कर्व और इंटरसेक्शन कर्व इस वाली सरफेस का और क्लिक और ओके, ऊपर की लाइन मेरे पास आ गई है। और इसके बाद यहाँ से डायमेंशन लेते हैं, ये जो लाइन है ये लाइन और ये पॉइंट टॉप का ये कर देते हैं 32 प्रॉपरली मैच हो गया है। अभी आप लाइन ले लीजिए, लाइन ले लीजिए और ट्रिम। अभी भी एक लाइन ये ऊपर की रह गई है, राइट। या तो इसको आप प्रोजेक्ट करा लीजिए या इसके ऊपर दोबारा से लाइन बना लीजिए, जैसा भी आपका मन करे, आपको ठीक लगे, राइट। तो मैंने इसे हटा दिया। ऊप्स, ये कर्व कहाँ गया? तो अंडू करते हैं, अंडू करते हैं। तो एक और है इसमें कि आपको ये लाइन थोड़ी सी बड़ी करनी पड़ेगी। सॉरी, नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। ये हमने बनाया, लेकिन जब हम इसे ट्रिम कर रहे हैं तो ये ट्रिम इधर वाले को भी कर रहा है, जो कि ठीक नहीं है। तो पहले इसे हटा देता हूँ मैं, इसे हटा देता हूँ, ये भी नहीं चाहिए। इसे हटा रहे हैं तो ये ठीक कट हो गया, ये भी ठीक कट हो गया। तो कोई बात नहीं, मैं इसे नहीं हटा रहा हूँ, मेरे पास शेप ऑलरेडी ये आ गई है, इसी की मदद से कुछ बना लेते हैं। और अब क्या करेंगे, इसको मैंने एक मिनट के लिए हाइड किया और एक्सट्रूड में जाते हैं और एक्सट्रूड में लेता हूँ यहाँ से मैं रीजन बाउंडिंग कर्व। ये पूरा ये लाइन को देखिए मैच क्या नहीं हो रहा है ये, तो ये एक ठीक नहीं है, ये मैच होना चाहिए था, राइट। कोई बात नहीं, एक और तरीका है मेरे पास, मैं सिंगल सिंगल यूज़ करूँ तो, और स्टॉप एट इंटरसेक्शन not इधर का, ये मुझे लग रहा है इंटरसेक्ट कर ही नहीं रहा, ठीक है। ये जो लाइन है ये इंटरसेक्ट कर ही नहीं रही, तो डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से इस लाइन को मैंने रेफरेंस में कन्वर्ट किया और एक लाइन जो है ये मैं बना रहा हूँ, राइट। और पोजीशन इसकी ठीक नहीं आ रही, आप पिक किया और मैच करा दीजिए, राइट। अब अगर ट्रिम यूज़ करेंगे तो ये ट्रिम हो रहा है, ये भी ट्रिम हो रहा है और ये भी ट्रिम हो रहा है। अब मुझे नहीं लगता कि कोई गड़बड़ आनी चाहिए। और अब सेलेक्ट करेंगे इसको तो ये पूरा ठीक आएगा। इसको मैंने थोड़ा आगे तक ले लिया और ओके कर देते हैं अभी, ओके। और जो हाइड किया था कंट्रोल शिफ्ट के, इसको शो करा लेते हैं इस तरीके से। अब इसे आप एडिट करें, ये यहाँ तक नहीं आना है, ये आना है अनटिल एक्सटेंडेड this, तो ये यहाँ तक आ जाएगा। और ये भी इसके साथ अभी ज्वाइन नहीं है, तो ज्वाइन करने के लिए आपको यूनाइट करना पड़ेगा, दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, ठीक है।
अब अब इसे हमें हटाना है तो क्या किया जाए, मैं डायरेक्टली ऑप्शन यूज़ कर सकता हूँ। मैं बार बार बोलता हूँ आपको, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके दिमाग में या कोई भी जनरल पर्सन है तो उसके दिमाग में क्या आएगा। तो क्या करें, इसे हम थोड़ा सा ऑफसेट कर दिया जाए। यहाँ से पिक करते हैं और क्लिक कर रहे हैं तो ऑफसेट ये ले रहा है। आप ले लीजिए ये और ये, और नीचे तक ले रहे हैं, नहीं आ रहा। देखें कहाँ तक आ रहा है, thirty six, thirty seven, thirty six तक ही आ रहा है। चलिए एक बार ओके करके देखते हैं। आ गया ये, यहाँ पे हल्का सा ये कुछ रह गया। तो क्या कर सकते हैं आप यहाँ पे रिप्लेस फेस, ये फेस पूरा का पूरा आ रहा है इसके साथ यहाँ से, तो ये वाला फेस इसके साथ टच प्रॉपरली नहीं कर पा रहा। एक काम करते हैं, मैं इधर की तरफ जाता हूँ और अगर आप इसे डिलीट फेस करने की कोशिश करेंगे लाइक ये और ये फेस, तो ये फेस पूरा बड़ा है, ये भी नहीं हो पाएगा। तो क्या किया जाए, मैं इसे यूज़ करता हूँ यहाँ से और मूव फेस लिया, पिक करते हैं और इस डायरेक्शन में और अप्लाई, राइट। तो यहाँ पे भी हम मूव फेस यूज़ कर लेते हैं ऑफसेट फेस की जगह। ये नहीं चाहिए, डिलीट करिए, इसे डिलीट करते हैं, दोबारा से लेकर जाए, लेके चलते हैं मूव, ये वाला फेस और ये वाला फेस। देखिए यहाँ से मैं आगे ले रहा हूँ और ओके 47 पे, राइट, फिनिश हो गया, इसके साथ मर्ज हो गया, मैच हो गया। अभी क्या करना है, अभी हमें चाहिए शेल, क्योंकि ये जैसे हॉलो है तो हम लेते हैं शेल और थिकनेस है 3, तो 3 का थिकनेस डालिए। मुझे क्या नहीं चाहिए, मुझे ये वाला फेस नहीं चाहिए, हट गया। और ऊपर से भी एक फेस था जो कि मुझे नहीं चाहिए पर मुझे शो ही नहीं हो रहा, मैं इसे कैसे डिलीट करूं। यहाँ से देखिए ये वाला था एक और एक ये वाला था, तो नीचे का तो सिलेक्शन में आ रहा है, ऊपर का शो नहीं हो रहा, तो क्या किया जाए। फिलहाल इसे ओके किया मैंने और ये जो शेप मैंने बनाई है, ये एक्सट्रूड जो किया है, इससे पहले जाते हैं और यहाँ से मैंने इसे जाके किया मेक करंट फीचर, राइट। और यहाँ पे जाके मैं इसको सरफेस की मदद से एक्सट्रैक्ट कर्व करता हूँ और ये कर्व मेरे पास आ गया। या एक काम और कर लेते हैं, मैं ऑफसेट फेस लेता हूँ नहीं, ऑफसेट फेस तो काम नहीं कर पाएगा ये, चलिए ले लेते हैं, रिक्वायरमेंट लगेगी तो देखा जाएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, हम उसे छोड़ देंगे। और जीरो के साथ ओके, वापस आ जाते हैं नीचे और इसका इसके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा है। ये देखिए यहाँ से आपको दिख रहा है। अब ये जो मैंने सरफेस बनाई थी, जो ये ऑफसेट वाला फेस है, इस ऑफसेट वाले फेस पे जाते हैं और इसे कर देते हैं थिकन। सेलेक्ट किया, इसको थिकनेस मिल रही है थ्री, मैंने कहा फोर होना चाहिए पर अंदर की तरफ होना चाहिए, और ये होना चाहिए सबस्ट्रैक्ट इस बॉडी में से, और ओके। और ये जो सरफेस थी इस सरफेस को कर देते हैं हाइड। ये आ तो रहा है लेकिन कुछ ठीक नहीं आ रहा, देखिए आप दिख रहा है आपको, हमने यूज़ किया लेकिन ये प्रॉपरली आ नहीं पा रहा, तो इसको कर देते हैं डिलीट। और शेल ठीक है हमारा, ये ऑफसेट वाला नहीं चाहिए, इसे इसको बंद ही रखते हैं। इसके बाद यहाँ से करते हैं डिवाइड। हमें ये जो फेस है पूरी बॉडी फेस ले लिया, तो कैंसिल करते हैं, दोबारा से लेते हैं डिवाइड फेस, और सिर्फ दो फेस है ये, इन दो फेस को इस कर्व की मदद से फिर यहाँ से लेते हैं हम मूव फेस, एक फेस ये है, नहीं पूरा नहीं चाहिए, दोबारा से लेते हैं मूव फेस। टेंजेंट की जगह आप सिंगल लीजिए और इसे मैं कर देता हूँ माइनस में थ्री पॉइंट टू, प्रीव्यू नहीं आ रहा है। यहाँ से अगर यूज़ करते हैं ऑफसेट को और थ्री रिवर्स में और ओके, ठीक है, ये अब काफ़ी हद तक ठीक आ गया है। ये इस जगह पे आके ठीक नहीं आ पा रहा है, तो क्या करते हैं, इसे भी मैंने कहा कि नहीं आप इसको भी रहने दीजिए, और ये जो डिवाइड फेस था इसको भी हमने रहने दिया, और शेल को भी हम डिलीट कर देते हैं, राइट। अब, अब हम लेते हैं यहाँ से सरफेस, और सरफेस में जाके ऑफसेट सरफेस, और ऑफसेट सरफेस में मैंने पिक किया टेंजेंट और क्लिक, और ये टेंजेंट के साथ एक सिंगल, ये पूरा आ गया। ये भी चाहिए, इसको भी सिलेक्ट करिए, और इधर वाला भी चाहिए, ये भी हमने ले लिया। और यहाँ पे एक चीज़ और है, देखिए यहाँ पे ना फिलेट लगा हुआ है, वो फिलेट हमने लिया नहीं है, तो फिलेट हम पहले ले लेते हैं, उसके बाद इसे करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास रेडियस है वन और फाइव, फाइव का है तो हम यहाँ से लेते हैं होम, फिलेट फाइव, यहाँ पे चाहिए और यहाँ पे चाहिए, ओके, फिलेट ले लिया। अब सरफेस में जाएंगे, ऑफसेट लेंगे और ये वाला है टेंजेंट, ये फेस, और इसे कर देते हैं सिंगल, और ये तो रिमूव करना ही है और ऊपर का भी रिमूव करना है तो उसको हमने छोड़ दिया। अब ये जो SOLID बॉडी थी, इस SOLID बॉडी को कर दीजिए आप हाइड, राइट। अगर किसी का प्रॉब्लम है कि सर SOLID बॉडी थी वो तो यहाँ पे रह जाएगी, तो उसके लिए भी हमारे पास तरीका है, ठीक है। क्या तरीका है, आप इसे शो करिए और यहाँ से इंसर्ट में जाएंगे, ट्रिम में जाएंगे, डिलीट बॉडी, और डिलीट बॉडी को सिलेक्ट करेंगे तो ये बॉडी डिलीट हो जाएगी। अब अगर हाइड एंड शो भी करोगे तो भी आपको बॉडी दिखाई नहीं देगी। अब ये सब बनाने के बाद, इतना करने के बाद आप अगर सरफेस में बनाते तो ये चीज़ आपके पास बन के आती। तो अभी हम क्या करेंगे, अब अप्लाई करेंगे इसको थिकनेस, और थिकनेस के लिए हम यहाँ से जाते हैं, थिकन थ्री एम एम की थिकनेस है, पूरे को सिलेक्ट करेंगे और अंदर की तरफ आना चाहिए और इसे आप रखेंगे नन। इसे अभी मैं टू करके देखता हूँ तो आप एक बार इसे डिलीट को एक बार हटा देते हैं और इसे जस्ट हाइड कर दीजिए। और अब अगर लगा के देखें हम यहाँ से थिकन सेलेक्ट करेंगे थ्री इनसाइड और नन, ओके, राइट। अभी आप देखिए यहाँ पे ये ना, यहाँ तक तो ठीक है, ये वाला जो पोर्शन है वो ठीक नहीं आ रहा है। तो व्यू में जाते हैं, हाइड एंड शो करके मैं जितने भी कर्व और स्केचेज हैं हाइड कर देता हूँ। और अब इसके लिए क्या करेंगे, हम यूज़ करते हैं यहाँ से स्वेप्ट, और स्वेप्ट में मेरा क्रॉस सेक्शन हो जाएगा सिंगल लाइन गाइड कर्व ऊपर वाला, और ओके पूरे पे आ गया।
इसे आप यूनाइट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा साइड वाले व्यू में काम है, तो इसके लिए यहाँ से स्केच में जाते हैं, इस फेस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे है एक सर्कल, सर्कल है टेन का डाया, इसकी पोजीशनिंग कर लेते हैं। यहाँ से ये वाला 22 पे और ऊपर से 16, फिर सर्कल लेते हैं और एक सर्कल हमने यहाँ बनाया, 8 का रेडियस 16 का डाया। और फिर यहाँ से एक और सर्कल चाहिए और सर्कल है 10 का डाया, इनको मिला देते हैं वर्टिकली अलाइन, और ये और ये वर्टिकली अलाइन, इनके बीच का गैप 16, और लाइन की मदद से मैं इसे मिला देता हूँ। यहाँ से लिया ट्रिम, ये नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए। तो स्केच हमारा क्या फुल्ली डिफाइन है? नहीं लगता, लेकिन ये जो पॉइंट आ रहा है ये कहीं बीच में आ रहा है। देखिए अगर हम इधर से तो ऊपर से 100, तो डायमेंशन ले लेते हैं। यहाँ से ये जो सेंटर पॉइंट है ये 100 की डिस्टेंस पे फिनिश। इसे एक्सट्रूड कर देते हैं और पूरे को ही लेना है तो infer curve, reverse side 4 और सब्सट्रैक्ट फ्रॉम this body. तो उम्मीद है आपको ये जो ट्यूटोरियल है प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। कोई भी क्वेरीज हैं अगर आपकी तो आप मुझे मैसेज डाल सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसका स्क्रीनशॉट आप यहाँ से ले लीजिए अगर आप लेना चाहते हैं तो।